हेलो एप्रिबन वेलकम टू क्वांट स्टडी आज हमारी पैंक पीओ के कॉंट का सेकिंड डे है और आज हम कॉंटिन्यू करेंगे परसंटेज जिसमें हम पढ़ेंगे परसंटेज का पार्ट टू आज के जो पार्ट में हैं हम कुछ बिगिनर लेवल के कोशन्स पढ़ेंग कर लिजिए और कोई भी अपडेट मिस मत कीजिए तो आज शुरू करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है उन लोगों से जिन्होंने पिछले लेक्चर अटेंड नहीं किया लिंक में आपको एक डिस्क्रिप्शन मिलेगा वह पिछली क्लास का लेक्चर है तो आप उसे कंसेप्ट है कंसेप्ट ऑफ इंक्रीज और डिक्रीज इने नंबर तो हमारा कोईशन कहता है इस इंक्रीज पाइट 25 परसेंट फैंड न्यू वैल्यू आफ ए विद रिस्पेक्ट टू ओल्ड वैल्यू तो हमारा सुलीशन रहा यह नीचे अब इस कंसेप्ट का क्या है उसको हम एक फ्रैक्शन के साथ मल्टिप्लाइ करेंगे जिसका यह जो अपर पार जिसको हमनियू मिनेटर कहते हैं उसमें अगर वो इंक्रीज हो रहा है तो 100 में हम वो चीज प्लस कर देंगे और लिनॉमिनेटर एजट इस हंडड ही रहेगा और एकुलस टू का सान डालके हम लिखेंगे उसी number की new value यह रहा आपके सामने a old value multiplied by 100 increase हो रहा है 25% से तो 100 plus 25 और denominator में आगया 100 is equals to a new value इनको solve करेंगे तो हमें दिख जाएगा a old और a new की value 4 is to 4 by 5 है इसका मतलब क्या हुआ अब देखें हमारे पास exact value तो 3 नहीं इसका मतलब यह हुआ कि अगर for example in future यह question थोड़ा और बड़ा होता है और आगे जाके a old की कोई new value दी है या a new की कोई value दी है हम उसको इन value से compare कर सकते हैं कैसे इस fraction का मतलब हुआ कि a old जो है अगर a old 4 units था यानि a की value अगर पहले 4 units थी तो a की जो new value होगी वो 5 units होगी ठीक है अब हम करेंगे next question अब यह आगया concept decrease का पिछला मैंने increase का बताया अब यह आगया decrease का question है b is decreased by 10% what is new value of b with respect to old value solution वही चीज़ b की old value एकी multiply किया अब इसमें decrease हो रहा है तो fraction के हम numerator में 100 से minus करेंगे और denominator as it is 100 ही रहा तो is equal to का sign डाल के b की new value तो निचे solve करते हुए हम देखेंगे b की old value अगर 10 units होती तो b की new value 9 units हो जाएगी यही था increase decrease का concept अब इसके base पे हम आगे questions करेंगे तो यह रहा पहला question question कहता है कि सुरेश के wallet में 200 रुपीज थे उसने क्या किया अपने जो wallet में amount था उसको 20% से increase कर दिया थोड़ी देर बाद उसने अपने जो नया amount है अपने उसके wallet में उसको 25% से और increase कर दिया अब बताईए हमें कि उसके wallet में अब final amount कितनी होगी यह question यह वीडियो एक बार आप pause कीजिए try करके देखिए जो मैंने आपको अभी concept बताया है वही लगा के देखिए अगर आपसे बन जाता है तो well and good अगर नहीं बनता तो solution अब मैं आपको इसका दिखाने जा रहा हूँ so यह रहाँ solution हमने solution में लिखा initial money उसके wallet में थी 200 रुपीज पहला increment हुआ 20% का तो हमने लिख दिया जो मैंने आपको बताया था increment हो रहा है तो fraction के numerator में हमने 100 में 20 प्लस किया हमारे पास 120 आ गया और denominator तो 100 ही रहेगा हमने इसको अभी solve नहीं किया क्योंकि अभी एक और increase होने next line देखिए second increase हो रहा है 25% से वही जो मैंने red portion लिखा हुआ है 125 by 100 ठीक है वो चीज आ गई उसके बाद अब हमने इसको solve करना शुरू किया जब हम इसको complete solve करेंगे हमारे पास आ जाएगा कि 300 आ जाएगी एक नई value ये 300 क्या है ये 300 वो value है जो उसके initial money में दो increments हुए और अब उसके पास wallet में ये final money है तो उन्होंने ये ही पूछ है कि initial money से कितने percent more ये जो more word है इसका बहुत significance है मैंने आपको इसली वीडियो में भी बताया था initial money से कितने जादा पैसे है ये हमें percentage में बताना है percentage में बताना है तो वैसे तो हम ये question खुद भी कर सकते थे मतलब जब आपको बताया था starting में ही कि जब percent or ratio में value पूछी होती है answer में तो हमें exact value लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती but since ये 200 बहुत easy number है बहुत चोटा number है तो हमने इसको सीधा ही solve कर लिया अगर कोई बड़ा number होता तो हम 100 लेके भी सीधा question solve कर सकते थे तो अब आ गया हमारे पास increase in money क्या है 300 minus 200 जो आ गया 100 र amount थी क्योंकि उसके respect में हमें बताना है ना कि कितना increase हुआ डिराउमिनेटर में आगी 200 जो की initial money थी इसको 100 से multiply करेंगे percentage निकालने के लिए तो हमारे पास आ जाएगा 50% इसका answer ये आया next question ये भी same चीज़ पर है increase के population आप देख रहे हो A और B की increase हो रही है 10% से अच्छा A की हो रही है 10% से B की हो रही है 20% से respectively 1999 है था पुराना year 2000 है new year हमें बताना है कि overall total population में कितना increase हो रहा है अगर ये आई next condition if 2000 में दोनों villages की जो population है वो बराबर होगी एक बार वीडियो को pause करिए और try कीजिए एक hint दे देता हूं कि आपने वैसे ही A को A की increase करनी है B की increase करनी है ज उनको कुछ भी करके बराबर करने की कोशिश करना जब वो चीज़े बराबर हो जाएगी आपको पुरानी values भी मिल जाएंगी नई values भी मिल जाएंगी आप उसके हिसाब से answer निकाल सकते हो वीडियो को pause कीजिए और try कीजिए अब मैं आपको इसका solution दिखाने जा रहा हूं यह रहा अगर आपने पिछली वीडियो देखी हो तो आपको याद है मैंने आपको एक इस concept से भी question कराया था जिसमे 12 1 by 2% था जिसको हम 1 by 8 लेते थे जिरोंने पिछली वीडियो नहीं देखी लिंक description में है आप एक बार उस वीडियो को देख लो अब हमने क्या लिखा 10% हम जो overall value होती है denominator हमेशा वो होती है जिससे हम question start करते हैं अब जो उपर क्या है question में क्या है increased by 10% तो उपर वाला जो number होगा जो numerator होता है वो increase in population होगा देखिए old population थी 10 increase हुई उसमें 1 तो new population क्या होगी 11 similarly 20% क्यों होता है 1 by 5 होता है old population थी 5 अब इसमें increase हो रही है कि decrease हो रही है B में 20% increase दोनों में increase हो रही है तो यह जो 1 होगा यह add होगा 5 में और हमारे पास new population आजएगी 6 यह right side में देखिए हमाने लिखा हुआ है A की 1999 की population थी 10 A की 2000 की population थी 11 वैसे ही B की 1999 की population थी 5 B की 2000 की population है 6 अब next slide अब हमें क्या कहा है उन्होंने condition के last में condition दे थी कि 2000 में A और B की population बराबर होने चाहिए यानि हमें 11 को 6 के बराबर करने 6 को 11 के बराबर करने कुछ भी करके तो हम क्या करेंगे उपर वाली terms को 6 से multiply कर देंगे नीचे वाली term को 11 से multiply कर देंगे नीचे देखिए अब आपको दिख रहा है A और B की 2000 की population बराबर है 66 उपर भी है 66 नीचे भी है तो अब हम इसको मान लेंगे कि इन यही जो values है यही exact values है क्योंकि हमें in the end percentage पे ही काम करना है हमें exact values को लेने की जरूरत नहीं है हम इनी को exact values मान लेंगे अब सम करते हैं 1999 में total population आगी 115 जो कि हमने 60 और 55 का सम किया 2000 में total population आगी 132 जो कि हमने 66 का सम किया अब total population 1999 115 टोटल population 2000 132 इन दोनों में अब हमें increase बताने क्योंकि question में पूछा है कि कितनी increase हुई है तो increase क्यों होता है मैंने आपको बताया था increase, decrease, greater, lesser इन सब में हमेशा minus होंगे तो 132 से 115 बड़े से छोटा number minus किया हमने देखा कि 2000 में 17 की population increase हुई है as compared to 1999 और इसी की हमें percentage निकाल ली है numerator में आ गया स्तारा, denominator में आ गया किसके respect की बात की गई है 1999 के respect की बात की गई है तो 1999 की population हम denominator में लिखेंगे, 100 से multiply कर देंगे, solve करने पे आएगा 340 by 23% यह रहा हमारा एक और question, increase, decrease के form में तो question कहता है कि suppose कर लेज़े, पहली कोई एक fraction थी हमें नहीं पता क्या fraction थी उसमें numerator को हमने increase किया 300% से numerator होगी उपर वाले जो fraction की उपर वाली term होती है और denominator को भी increase किया 150% से denominator होती है नीचे वाली fraction तो new fraction जो हमारे पास आई वो थी 5 by 8 हमें original fraction बतानी है क्या है हमें नहीं पता original fraction क्या थी, वो हम निकालेंगे अब हमने suppose कर लिया जो original fraction थी उसका numerator n था, denominator d था x वे लेने के ज़रुत नहीं है, चीज़े complicated हो जाती है ऐसे alphabet slow जो आपको याद रहें original fraction क्या आगी, n by d अब new fraction क्या होगी new fraction क्या होगी, जो old fraction थी उसमें numerator में 300% का increase हो रहे मैंने आपको बताया था कि जितने percent का भी increase होगा आप 100 में add कर देंगे 100 में add किया, आपने 300 आपके पास आगया 400 numerator और 100 तो denominator रहे गए रहेगा इसको solve करेंगे, 4n आ गया हमारे पास new numerator, new fraction का numerator वैसे ही हमने old denominator में 150, 100 में 150 add किया 250 आ गया, divided by 100 ही रहेगा और हमारे पास new denominator आ गया 5d by 2 अब हमने ये values put की हमारे पास new fraction आ गया 4n upon 5d by 2 मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था last question में, कि fractions को हम कैसे solve करते हैं, तो 5d by 2, ये जो 2 है, 5d का denominator जो है ये हम 4 में multiply कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा 8n by 5d new fraction, पर question में हमें ये new fraction की एक value भी दी हुई है, जो की है 5 by 8, हम इन दोन को compare करेंगे यानि 8n by 5d की value ही 5 by 8 होगी, cross multiply किया है हमारे पास n by d की value आ गई, 25 by 64, और आपको याद होगा question के starting में n by d क्या थी old fraction थी, तो ये आ गया हमारा answer अब हम नए type के question करेंगे ये question है, salary waste, कुछ मुश्किल नहीं है, same concept है, बस आपने करते जाने है, एक बार वीडियो को pause कीजी और try कीजी, ये question मुझे लगता है आपसे हो जाएगा, अगर नहीं भी होगा तो मैं आपको इसका answer पताने लगा so question हमारा कह रहा था कि एक बंदे ने अपनी जितनी भी income थी, हमें नहीं पता कितनी थी उसका 25% लिया और उसका rent दे दिया अब जो उसके पास बची हुई, जो red word मैंने लिखा हुए remaining, यहाँ तो मैंने highlight की है पर आपने इस word का ध्यान रखना है paper के time में यह highlighted नहीं होगा आपको खोद इस word का ध्यान रखना है 20% of remaining उसने जो था वो खाने पे लगा दिया ठीक है, और 10% of remaining यानि पहले 25% दिया remaining में से 20% भी लगा दिया अब एक और नया remaining आया उसके पास कितना बचा, उसमें से भी 10% उसने घूमने फिरने traveling या फिर जो भी होगा उस पे लगा दिया अब यह सब करने के बाद उसके पास end में 8100 रुपीज ही बचे हमें उसकी total income बतानी है अब एक चीज़ देखिए total income खुद में तो 100% ही होगी हम उसको 100 ही assume कर ले क्योंकि हम question को 100 लेके करते हैं end में हम जो भी saving की value आएगी उसको 8100 से compare कर देंगे तो हमने क्या किया उसकी total income को 100 assume कर लिया अब 100 का 25% क्या होगा 25 ही होगा फो उसने लगा दिया house rent पे और उसके पास कितना बचा अभी पहले पहली spending करने के बाद उसके पास बचा 75 रुपीज अब 75 में से उन्होंने कहा कि 20% जो है वो तो उसने खाने पे लगा दिये 20% क्या होता है 1 by 5 होता है हमने 75 को 1 by 5 से divide किया हमारे पास आ गया 15 तो हमें पास चल गया कि उसने 75 में से 15 रुपीज जो थे वो लगा दिये खाने पे अब उसके पास कितने बचे 75 में से 15 माइनिस करोगे 60 बचे अब इस 60 में से भी उन्होंने कहा है कि इस 60 का भी उसने 6% क्योंकि उन्हें रिमेनिंग की बात किये और रिमेनिंग क्या था 60 60 का उसने जो 10% है वो लगा दिये खाने पे 60 का 10% क्या होगा 6 वो उसने खाने पे लगा दिया तो उसके पास बचा कितना 60 में से 6 माइनिस करोगे उसके पास 54 बचा यही 54 थी उसकी saving हमने जो solve किया इसमें हमारे पास number आया 54 saving का question में जो दिया है question में दिया है 8100 saving का तो हमने 54 को 8100 से compare किया हमारे पास 1 की value आगी 150 और हमें value किसके निकालनी थी 100 की क्योंकि हमने question के starting में assume किया था total income उसकी 100 है तो 150 को हम 100 से multiply करेंगे तो हमारे पास answer आजएगा उसकी total salary थी 15,000 यह आगे second question salary base पे ही शुरिया एक लड़की है जिसने 16% अपनी salary जो है NGO को देने का decide किया ठीक है जब देने का time आया उसकी नियत बदल गी उसने कहा कि नहीं मैं पूरी 16% नहीं दूंगी उसने 6567 रुपीज डोनेट किये जो की 75% था जो उसने पहले decide किया था यानी 16 का भी 75% ही उसने डोनेट किया अब हमें इसी के help से बताना है कि शुरिया की monthly salary क्या है हम क्या करते हैं शुरिया की जो monthly salary उसको 100 एजियूम करते हैं ठीक है उसकी 100 units आगी उसकी monthly salary उसने starting में decide किया कि मैं 16 units जो है वो डोनेट कर दोंगी उसके पास बचेंगे 84 unit हमें savings कोई लेना द बात हुई है तो उसने क्या decide किया था कि 16 units वो डोनेट करेगी देने के time उसका mind बदल गया उसने क्या कहा उसने जो decide किया था उसका उसने 5, 6, 7 रुपीज ही दिया पर हम जो है अभी assumptions पे काम कर रहे हैं तो जब भी हम assumptions पे काम करते हैं हमने assume किया 100 units उसकी salary तो हम जब भी हम assumption पे काम करते हैं हम हमेशा percentage जो ratio पे work करते हैं exact figure पे काम नहीं करते तो हम 6, 5, 6, 7 पे काम नहीं कर सकते इसके बजाए हम 75% पे काम करेंगे statement कहती है 75% of what she decided earlier यहाँ पे आ गया उसने decide किया था 16 units देने का 75% of 16 जो हम लेंगे तो हमार पास value आजेगी 12 units तो यानि कि उसने अप 16 units देने के बज़ए 12 units देने का फैसला लिया अब हम compare करेंगे और वो 12 units की value कहा थी 6567 अब हम compare करेंगे as per question 12 units की value है 6567 1 की value आगी 6567 divided by 12 अब एक चीज़ जब आप question solve करने लगोगे इधर तो आपको पूरा solution दिख रहा है जब आप solve करने लगोगे ना जब आप इस point पे जब आप 12 को 6567 से compare करोगे आप कहोगे कि 12 तो even number है और 6567 तो odd number है शायद मेरा question गलत जा रहा है पर ऐसी हडबड़ी मत करना अराम से करना 1 की value लिकी 6567 upon 12 अब हम next part देखते हैं क्या पता हमारा question बीना points के solve हो जाए ठीक है क्योंकि salary तो कभी points में हो नहीं न सकती तो salary तो exact figure ह होगी हमने next चीज़ देखी income क्या थी हमने अजियूम कियो इसकी 100 units हमने 6567 divided by 12 को 100 से multiply कर दिया और जब आप इस चीज़ को solve करोगे आपके पास एक income आ जाएगी जो कि decimal में नहीं होगी और यह रही वो income 54725 is income of Shreya अब हम करेंगे next exam based question question आपकी screen पे है काफी easy question है तो easy question मेरे लिए है आप चलो अगर start कर रहे हैं अगर आपने इसको पहले पढ़ा है तो आप निकाल लोगे अगर आप इसको first time पढ़ रहे हैं तो फिर भी मैं चाहूंगा कि आप एक try ज़रूर मारे हैं इस question की क्योंकि मैंन marks लेने के बाद भी वो 45 marks से fail हो गया वहीं एक दूसरा candidate है उसने 42% score किये और उसके जो marks थे 85 marks से 45 marks उपर है हमें total marks बताने हैं exam के कितने होंगे और यह रही आपके hint आपको पता है एक exam में दो बच्चों जो exam लिखेंगे उनके अलग-अलग marks आ सकते हैं बिलकुल आ सकते है पर एक चीजा आप नोटिस करना आप जो exam देने बैठे है और आपका फ्रेंट जो अगर same exam देने बैठ है तो उस exam के total marks for example 100 marks का exam में तो आपके लिए 100 marks का exam होगा आपके फ्रेंड के लिए 100 marks का exam होगा अगर उसके passing marks 40 हैं तो आपके लिए भी 40 marks ही होंगे और आपके friend के लिए भी 40 marks ही होंगे हम उन component पे काम करेंगे जो same होंगे क्योंकि आप जो marks score करेंगे वो अलग-लग हो सकते हैं पर अगर दो equations में हमें कोई same element मिल जाए तो हम उनको compare कर सकते हैं उस same element के basis पे वही चीज मैंने लिखी है कि marks जो है अलग है पर जो passing marks है या फिर जो total marks है वो same है तो हम इन दोनों में से किसी एक पर काम करेंगे passing marks तो हमें maximum marks जो यानि total marks तो हमें निकालने हैं तो हम क्या करेंगे passing marks पे काम करेंगे एक बार वीडियो को pause करो और इसे try करने की कोशिश ज़रूर करो अब मैं आपको इसका solution दिखाने जा रहा हूँ ये रहा हमने क्या किया पहले candidate के passing marks अब देखिए अगर आप 30% पे pass हो रहे हैं आप क्या कहते हैं यार 45 marks और आ जाते तो मैं pass हो जाता अगर हम उसी 30% में 45 marks add कर देंगे तो आप pass हो जाओगे बिल्कुल हो जाओगे वैसे ही second candidate स्पोज कर लो आपका दोस्त है उसके passing marks से 45 marks उपर है ठीक है आप उसको कहते हैं यार तेरे 45 marks उपर आ गये है तो अगर अपने 45 marks मेर को देदे किसी तरीके से तो मैं भी pass हो जाओँ तू भी pass हो जाए तो हम क्या करेंगे वही 42% उसके उपर और 45 marks जो थे वो passing marks से उपर थे वो हम minus करेंगे तो वो भी passing marks में बन जाएगा अब दोनों बच्चों के लिए passing marks तो same होगे तो हम equation को equate कर देंगे equate करने के बाद क्या आया 30% plus 45 is equal to 42% minus 45 percentage percentage हम एक side ले जाएंगे और numerical value, numerical value हम एक side ले जाएंगे यह करने के बाद हमारे पास 12% की value आजेगी 90 यहाँ जे हम 1% की value निकाल लेंगे अब हमें पता है maximum marks खुद में 100% होते हैं तो हमें 100% की value निकाल लेंगे अगर हमारे पास 1% की value है तो उसी value को हम 100 से multiply कर देंगे तो हमारे पास 100% की value आजेगी यही मैंने यहाँ solve किया हुआ है 1% की value है 90 by 12 इसको हमने 100 से multiply किया और तो 750 हमारे पास आ गए maximum marks यह रहा second question exam based इसमें कहा गया है कि इस exam में एक exam था उसमें एक student ने 40% marks लिये अब इसमें देखे दोनों बंदे पास हो गए है कोई fail नहीं हो गए जो एक बंदा है जिसने 40% marks लिये उसके marks जो है वो 35 जादा है पासिंग marks से और जिसके 45% marks दे उसके marks कितने 60 जादा है पासिंग marks से same question है आपको try करना है maximum marks बताने हैं ये रहे आपके options तो मुझे आप ये answer solve करके मुझे इनका answer आप comment में post करकर दिखाईए अगर आपने ये question solve कर लिया मतलब आपको ये concept clear हो गया हुआ अब ये आ गया next question ये बहुत easy सा question है इसमें हम नहीं क्या किया ratio proportion को mix किया बीच में percentage के साथ और कुछ नहीं किया हुआ question कहा रहा है कि ratio जो है लड़कों और लड़कियों की एक school में 3 is to 2 की है अब उस में से जितनी भी वो है हमें नहीं पता 3 is to 2 में लड़के exactly कितने हैं लड़कें exactly कितनी हैं उन्होंने कहा है कि 20% boys जो है उनको scholarship मिलेगी और 25% girls जो है उनको scholarship मिलेगी अब हमें percentage निकालनी है उन students की जिनको scholarship नहीं मिलेगी अब एक चीज़ बताइए question में हमें क्या निकालने को exact value निकालने को कहिए यह percentage निकालने को कहिए यह लिखा है find percentage तो हमें percentage में answer निकालने है जब भी percentage जो ratio में answer निकालना होता है तो हमें exact value पे काम करने की जुरूरत नहीं है हमने assume कर लिया कि 3 is to 2 की ratio है ना हमें 3 is to 2 की ratio maintain करनी है हमने लड़कों को 30 मान लिया लड़कियों को 20 मान लिया ठीक है अब देखिए लड़कों को 30 माना लड़कियों को 20 माना अब उन्हें क्या कहा है कि 20% लड़कों को scholarship मिली है तो कितने percent लड़कों को scholarship नहीं मिली है 80% को 100% से आप 20% minus करोगे तो 80% है 30 का 80% क्या होगा अगर हम इसको हवा में solve करें आपको पता 80% का percent हटे का तो 100 आएगा आपको 80 के साथ भी 0 दिख रहे है 30 के साथ भी 0 दिख रहे है आप वो 2 0 100 के 0 से cancel कर दो आपके पास सिरफ 8 into 3 बचेगा तो 8 3s are 24 यानि कि 30 में से वो 24 लड़के हैं जिनको scholarship नहीं मिल रहा वैसे ही अगर 25% लड़कियों को scholarship मिल रहा है तो 75% यानि कि 75% लड़कियों को scholarship नहीं मिलेगा है ना तो 20% का 75% क्या होगा 20% का 75% अब जब आप solve करोगे तो आपके पास आजएगा 15 ठीक है 20 में से 15 लड़कियों को scholarship नहीं मिल रहा तो total student कितने होगे जिनको scholarship नहीं मिल रहा 15 लड़किया 24 लड़के तो 39 अब हमारे पास आगे total student जिनको scholarship नहीं मिल रहा अब हमने question के starting में assume किया था total लड़किया है 30 total लड़किया है 20 तो इन दोनों का sum मिला के total student 50 हो गए है ना total student 50 हो गए जिनको scholarship नहीं मिल रहा वो 39 student है हमने 39 को 50 से divide किया 100 से multiply किया तो 78 परसेंट आ गया हमारे पास इसका answer यह question आप खुद भी कर सकते थे जिन जिनोंने खुद किया है बहुत अच्छी बात है यानि आपको percentage के concept काफी easily clear होते जा रहे हैं जिनोंने नहीं किया कोई बात भी एक बर practice कीजिए दो बर practice कीजिए questions आ जाएंगे अब आया कि next question यह आ गया question थोड़ा अलग type का अलग type के सिर्फ wordings है और कुछ अलग type का नहीं है सिर्फ दिखाने में सिर्फ statement थोड़ी अलग type की है और कुछ नहीं है इन्होंने कहा है कि car की price जो है वो दो लाक रुपे है उसको जब company ने insure किया तो आपको बता न कुछ depreciation होती है amount में तो company ने depreciation करके बताया कि अगर आपकी car कल को accident होता है और total loss हो जाती है हम आपको दो लाक नहीं देंगे हम उसका 85% ही आपको वापिस देंगे ठीक है पर जब असली time आया claim लेने का तो company ने क्या कहा कि नई सर 85% जो हमने agreement पे लिखा था वो हम देंगे हाँ जो amount हमने पहले decide की थी उसका हम 90% आपको वापिस कर देंगे यानि कि 90% of 85% ठीक है सुनने में confusing लग रहा है solution में आपको easy लगने लगएगा ठीक है next चीज आगी उनने कहा actual price और जो company ने बंदे को price पे की उसमें difference के है actual price तो आपको 2 लग पता है आपको बस company की price निकालनी है और उन दोनों को minus कर देने शुरू गटते हैं अपना solution actual price है 2 लग company ने जो उनको price देने agreement पे देने की बात की थी वो थी 85% जब हम solve करेंगे तो आपको पास आजएगा 1,70,000 next चीज company ने 1,70,000 उसको complete पे नहीं किया company ने उनको 90% of 1,70,000 पे किया ठीक है 90% of 1,70,000 निकालनेंगे तो हमारे पास आजएगा 1,53,000 अब ये है वो amount जो company ने उसको पे की है और उपर ये है वो amount जिसको company ने जो कार की actual price है इन दोनों का हमने यहाँ difference निकाला और जो question पूछा हुए question में difference ही पूछा हुए तो वही आ गया 2,00,000 में से 1,53,000 आप निकालोगे तो 47,000 आपके पास आ जाएगा और यही है इस question का answer तो यह था आज का last question इसके साथ हमारा आज part second खतम हुआ कल हम करेंगे final part यानि की part 3 percentage का और इसके साथ आपकी percentage खतम हो जाएगी प्लीज आप like कीजिए subscribe कीजिए, share कीजिए thank you